जनपत कानपुर्देहट के मुफानगर छेत्र के कच्छ गाउं की नाबालिक लड़की के साथ लगातार तीन माह से योन सोसन कर रहे आरोपी को मुफानगर थाना पुलित ने दबिश देकर गरिपतार कर लिया हम आपको बता दें थाना अध्यच राम बहादूर सिंपाल हुआ सीओ और एक्सपर्ट निरुत्तम ने कटोर कारवाई करने की बात कही MSS नियूज से अजीत नायक हुआ राज़ संकवार की रिपोर्ट मुफानगर क्या घटना हो गई आपकी बेटिक साथ में किस ने किया बलत कर दिश्टेगार बेटी के क्या उमार है किस क्लास में पढ़ती थी पांच पुलिसी ने अभी तक क्या कारवाई की अरोपी पकड़ेगा या नहीं पकड़ेगा कितने तो कितने लिए उक्तिस गड़ना हुए तीन तीन लोग थे क्या तीन बलतकारी थे या क्या था मामला एक बलतकारी और साथ में और सायोग देने वाली थे अरोपी पकड़ा गया या नहीं पकड़ा गया है कितने लोग तेस गड़ना में तीन लोग थे पुलिस ने क्या कारवाई किये अच्छी कारवाई कर दी अरोपी अरोपी पकड़े गया नहीं पकड़े गया अब ना मालिक कि पीड़ता के क्या है आप हम अच्छा क्या गणना हुई बच्ची कोणक्र केशिक क्या हुमारे बच्ची की बारा साथ किस क्लास में पढ़ती थी पांचुमी में पांचुमी में बलत करने वाले कौन है जड़ी के हैं और एक लिष्टेदार है पुलिस ने अभी तक क्या कारवाई किये तूरी कारवाई कर रहे हैं वो लिकादमा लिखा गया है नहीं लिका गया है कि इसे कितने दिनबार की गण्णा आये और था इस दो मैंने पहले की अभी काइसे पता चला जब उसकी माह आई गाँ तब पता चला झाल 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 झाल